दोस्तो आईए जाने आज अनंतनाग इंकाउंटर की इंसाइड श्टोडी एक तरफ जंगल तो दूसरी तरफ है खाई सेना के लिए पहाड़ बना चुनोती दोस्तो चैनल अवी तक सबस्काईव नहीं किया है तो प्ले चैनल को सबस्काईव और वैल आईकन को प्रेस कीजी मंगलवार देर रात से जम्मु कस्मीर के अनंतनाग जिले में सुरू हुआ इंकाउंटर इसका मुख्मिर ही है कश्मीर का गदार देश के जवानों का गुनह कार है जिहां दोस्तों आदमक्यों के वार्स गोला बार्स उन बिलकते चैनल पिने के सामान किसी तरह की कोई कमी नहीं है अब तक इस मुठवेड में तीन जवान सहीद हो चुके हैं तब भी ये मिसन खतम होने का नाम क्यों नहीं ले रहा है दोस्तों आईए जाने क्या है बज़े पहार का रास्ता सेना के लिए बना हुआ है चुनोती हालंकि इस दोरान सेना को कुछ भी नहीं मिला बस इतनी जानकारे मिली की आतंकी पहाड़ी के उपर चोटी पर हैं और इसके बाद सेना और पुलिस की टीम ने धावा बोलने का फैंसला किया पूरे इंकाउंटर के दोरान पहाड़ी के उपर चढ़ने का रास्ता सेना के लिए चुनोती बना हुआ है क्योंकि रास्ता काफी सक्रा है तो वहीं एक तरफ पहाड़ और दूसरी तरफ घना चंगल है तो बाइन तरफ खाई है सेना ने जब चढ़ाई सुरू की तो सबसे आगे मेजर आसीस और जम्मु कस्मीर पुलिस के डियस पी हुमायू भट थे दोस्तो जवरदस्त गोली बारी कर रहे हैं आतंकी बहीं उपर छिपे आतंकियों ने अपने जगे से सेना और पुलिस को आते देख लिया इसके बाद उन्होंने भारी फाइरिंग शुरू कर दी इस दोरान सेना को समलने का पक्त नहीं मिला इस बीज जब करनल मेजर और डियस पी को गोली लगी तो उनको तुरंथ मदद नहीं दी जा सकी भारी गोली वारी के बीच हेलिकोप्टर भी नहीं उतारा जा सका बहुत ही मुश्किल से तीनों अधिकारियों के सब को सेना लेकर नीचे उतरी इसके बाद सेना ने आतंकियों के छिपने वाली जगे को चारों तरब गेर लिया है और धावा बोल दिया दोस्तों वीडियो के अंत में आप जाने हैरान ड्रोन के जरिये हमला कर रही है सेना हैरान के जरिये सेना बिस्पोठक भी गिरा रही है रोकेट लोंचर दागे जा रहे हैं सुरक्सा वरों के लिए लोकिसन की संरशना काफी चुनोती बन रही है इसी लिए तो कहा जा रहा है कि एक तरफ जगे है तो दूसरी तरफ खाई जब लोकिसन की नहीं मिलेगी तो कैसे होगा ओपरेशन सकसे ठैंक यू दोस्तों वीडियो अच्छी लगियो तो प्ले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए धन्यवाद अच्छी लगियो अच्छी लगियो अच्छी लगियो